हेलो काईज, वेलकम टूटेकिया सर यूटिव चैनल और कैस जैसे का आप सभी को पता हैं, इंडिया में लॉग डाउन हो चुका है 14 एपरल तक के, तो बहुत सारी आपको e-commerce वेबसाइट जो है वो यहाँ पर क्लोज हो चुकी है, तो कौन कौन सी साइट है, क्या कुछ इस पर अभी अभी फिलाल के लिए अविलिबल है अस वेले अस बहुत सारे स्मार्टफोन लॉंचेज यहाँ पर शेडूल करे गए तो मार्च को लेके लेकिन उसको भी यहाँ पर पोस्पॉंड करे गए तो कौन सी स्मार्टफोन है, एक्जेक्ली में क्या कुछ यहाँ पर पोस्पॉंड हो चुक है, क्लोज हो चुक है आज की वीडियो में मैं सारी डिटेल्स आपको देने वाला हूँ तो सी बात पे कर देने एक वीडियो को लाइक, यह वीडियो का लेक अटार के टक्ते हैं, 2000 लेक्स का I hope कि आपर आप कर दोगे, so guys चली वीडियो स्टार्ट करते है So friends, वीडियो स्टार्ट करने से विले आपको बता दू यार, आज के दिनी यहाँ पर मैंने दोपैर में एक वीडियो दाला था Top 10 upcoming smartphone जोके April 2020 में आपको इंडिया में देखने को मिलेंगे तो अगर आपने वीडियो नहीं देखियो, तो डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंट में लिंक दे दूँगा जरूर से जाके आप चेक आउट कर सकते हो, धमाकेदार आपको smartphone देखने को मिलने वाले अब यहाँ पर lockdown में कौन-कौन सी website है, especially जो mobile related यहाँ पर Amazon यहाँ पर totally close हो चुका है, मतलब आप कोई भी smartphone अगर purchase करने जाते हो, तो directly वह आउट व स्टॉक आपको बताता है, आप purchase नहीं कर सकते हो, तो वहाँ पर Amazon पर कुछ चीज़ें यहाँ पर अभी भी बिकरी है, जैसे की मेगी हो गया, यह खाने का आइटम हो गया, यह सेनिटाइजर हो गया, जो essential आइटम से वह available है, लेकिन जो smartphone से और जो normal चीज़ें हम इस्तमाल करते हैं, वो सारी चीज़ें को totally बन कर दिया गया है, कुछ time के लिए, I think 14 April के बाद ही यहाँ पर start होने वाला है, flip card भी यहाँ पर close हो चुका, flip card भी यहाँ पर letter दाल चुके, कि यहाँ पर सारी चीज़ें जो available नहीं है, यहाँ पर भी कोई smartphone पर भी जो फिलाल sale चल रहा था, mobile का, तो उसे भी close कर दिया गया है, और totally अगर आप कोई भी smartphone पर tap करते हो, तो direct लिए आपका out of stock बताता है, तो flip card भी totally Amazon, flip card, दोनों पर यह अभी आप कोई भी smartphone as well as other normal items जो पर्चेस नहीं कर सकते हो, अब कौन कौन से smartphone यहाँ पर postpone करेंगे, तो यहाँ पर अभी फिलाल के लिए जो यह अफते में तीन smartphone थे, पहला smartphone जो postpone करेंगे है, वो है Realme की नार्जो स्रीज, आप सभी को पता है, सब भी स्मार्च को यहाँ पर इंडिया में लौंच होने वाली थी, Realme ने पहले statement दिये थे, कि बहुत लब यह online event अने वाला है, sale हम 14 April के बाद में रखेंगे, बट ऐसा नहीं है, यहाँ पर जो event था online वाला, वो भी उन्होंने postpone कर दिया, भी फिलाल 26 March का आपको कोई भी Realme की तर लेकिन आप यहाँ पर मनु कुमार जैन ने ट्विटर पर पोस्ट करके बता दिये, कि यहाँ पर यह भी अभी फिलाल के लिए अवलेबल नहीं रहेगा, इसको भी ड्यू टू COVID-19 और लॉक्डाउन की वज़े से इसको postpone करके में भी 14 April के बाद इसमें आपको देखने को म मिलेगा, तीसरा स्मार्टफोन जो के वीवो का ओफलाइन वाला स्मार्टफोन था वीवो वी 19 जो के आराउंड 1-2 April के आसपास लाँच होने वाला था, तो वीवो ने भी उसको postpone करके उसकी डेट को जो आगे बढ़ा दिया, भी फर्दर बताए नहीं कि कब यहाँ पर य यहाँ पर जो है टेग यहाँ स्मार्टफोन से रिलेटेट जो है सारी चीज़े बन दो चुकी है, बकी आप मुझे comment section में बताना, आप आपको यहाँ पर इदम से खाली-खाली लग रहे है, जैसा भी लग रहे है, मुझे comment section में ज़रूर बताना, और आप क्या कोई smartphone अभी बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहे है, क्योंकि smartphone launches totally बन दो चुके है, और sale वगरा, मतब सारी चीज़े बन दो चुकी है, तो वही मैं सोच रहा था कि हैर आप लोग कौन से टाइप की वीडियो देखना पसंद करोगे, मुझे ज़रूर बताना नीचे comments में, थैंक यू